आज मैं आपको पूरा स्टूडियो दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप स्टूडियो soundproofing बना सकते हैं। ये देखिए soundproofing वाला काम चल रहा है अभी। राहुल बैठ जाओ, ठीक है। और ये सामने देखिए ये कैमरा लगा हुआ है और यहाँ पे आकाश अभी यूज़ कर रहे हैं 75 इंच का इंटरेक्टिव फ्लैट पैनल। और यहाँ पे था ग्लास, ये देखिए ये ग्लास था। अब ग्लास पे ये क्या कर रहे हैं, ये लगा रहे हैं एकॉस्टिक। ये soundproofing के लिए यूज़ होता है। हालांकि रिक्वायरमेंट नहीं थी इस रूम में क्योंकि सेनाइजर का माइक्रोफोन यूज़ होता है और soundproofing की रिक्वायरमेंट नहीं थी, लेकिन इसको लगा दिया सो that कि बाहर जो खड़े हैं वो न दिखे और बाहर के लोग स्टूडियो न दिखे और ये अच्छा सा लुक आ जाए। तो आपका स्टूडियो आप अपने हिसाब से डिज़ाइन कर सकते हैं। अगर एकॉस्टिक लगाना है तो एकॉस्टिक से क्या होता है कि जो आपकी आवाज़ है वो गूंजेगी नहीं। तो देखिए अभी ये कैसे लगा रहे हो। अगर आपको लगाना है तो मार्केट में इसको ऑर्डर कर सकते हैं, मैं आपको लिंक दे दूंगा। और बाकी इसका गम होता है, राइट। इस क्या है,
एस आर पाँच सौ पाँच फेविकॉल।
एस आर पाँच सौ पाँच फेविकोल, ठीक है। तो पहले आप इस पे ग्लास पे या वॉल पे क्या लगाते हैं, फेविकॉल, ठीक है।
जी, एस आर पाँच
टेढ़ा हो रहा है वो, जीवन उखाड़ फिर से लगाओ, राइट। तो आप देखिए इसको बहुत केयरफुल होके आपको लगाना है, कटिंग प्रॉपर करना है सो that आप इसको लगा पाओ एकॉस्टिक पूरा, ठीक है। सामने आपके कैमरा होना चाहिए, ठीक है। ये कैमरा देखो लगा है, तो अगर सामने से वो पढ़ा रहे हैं तो अपना व्यू देखो यहाँ पे ये देख सकते हैं। सो क्वालिटी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी आ रही है। तीन मॉनिटर इसलिए कि उनको मान लीजिए कमेंट देखना है, या ये मैं ब्लॉक टाइप बना रहा हूँ इसलिए सिस्टमेटिक नहीं बन रहा है, आप देख लीजिए। अब मैं इसको जूम कर रहा हूँ, देखिए रिमोट से, तो जूम कर रहा हूँ तो यहाँ पे आपको ये जूम दिखेगा, ये देखिए, ठीक है। तीन मॉनिटर होने से फ़ायदा यही है, जैसे मैं यहाँ पे आपको क्वालिटी भी दिखा रहा हूँ, तो तीन मॉनिटर होने से फ़ायदा यही है। इधर देखना आकाश एक बार, सो क्वालिटी देखिए, देखना काफ़ी शानदार आ रही है। ये आपको मैं मॉनिटर पे दिखा रहा हूँ बेंच मार के। ये कर्व्ड मॉनिटर है और ये मॉनिटर कितने का है, बत्तीस इंच। ये बत्तीस इंच का मॉनिटर है, सामने पोडियम है, वो डिजिटल बोर्ड है। और दो मॉनिटर देखो ऊपर भी लगाइए। अभी दो मॉनिटर क्यों है?
एक कमेंट पढ़ने के लिए सर, और एक अपना व्यू देखने के लिए कि मैं ऐसे दिखाई दे रहा हूँ सब कुछ।
हाँ अच्छा, तो एक में आप अपना कमेंट पढ़ सकते हो, जैसे मान लो इसमें आपने कमेंट पढ़ लिया, इसमें अपने को देख लिया। तीन डिस्प्ले नहीं यूज़ होता है, दो मॉनिटर के साथ पूरा सेटअप करके देते हैं। अभी ये मॉनिटर नया आया है बत्तीस इंच का, ठीक है। तो अगर आपको इसके बारे में जानना है तो आप सेल्स पर्सन को कॉल करके पूछ सकते हैं। और ये क्या है, अच्छा ये विजुलाइजर, अच्छा इस पर कुछ भी आप रखते हैं तो वो सीधा डिजिटल बोर्ड पे आ जाता है, ठीक है। देखो काम पे ये लगे हैं, मैं आके इनको डिस्टर्ब कर दिया, ठीक है। और मैं इधर से दिखाऊं तो ये सामने का एरिया है, कैमरा, मॉनिटर, सर्वर सब कुछ। तो ये दस बाई आठ ना, दस बाई आठ का रूम है। दस बाई आठ के रूम में ये आई थिंक ठीक है, परफेक्ट है, ठीक है। तो ये अपना स्टूडियो अगर ऐसा एक्सपीरियंस करना है तो आप नोएडा में आ सकते। ये तो नोएडा का है, ऐसे ही पटना में है और लखनऊ में भी रेडी हो रहा है, उदयपुर में भी ऐसे स्टूडियो बना है। ये मैं वीडियो आपको रैंडम वीडियो इसलिए बनाता हूँ सो दैट आप रॉ एक्सपीरियंस कर पाओ, कोई मैं एडिट नहीं करता, ठीक है। रॉ इसलिए बताता हूँ कि आप एक्चुअल देख पाएँ कि एकॉस्टिक कैसे लगता है, आप प्लेसिंग कैसे होती है पैनल्स की, लाइटिंग देखिए, लाइटिंग ऊपर लगी है, नीचे एक भी लाइट नहीं लगी। नीचे लाइट लगाने कोई सेंस नहीं है, ठीक है। नीचे लाइट लगाएंगे तो फिर वो रास्ते में आएगा। फेस देखिए बिल्कुल क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। और अभी दरवाजे पे कोई है उस साइड, ठीक है, बस मैं आ गया। तो स्टूडियो के अलावा मैं थोड़ा बाहर भी आपको दिखाता हूँ। जब आप आते हैं तो बाहर भी आप एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। अलग-अलग इंटरेक्टिव फ्लैट पैनल काफ़ी वीडियोज़ में मैं दिखा चुका हूँ। और ये आपको पचपन इंच का मिल जाता है, बाकी सेवेंटी फाइव, एटी सिक्स सब कुछ। यहाँ भी कैमरा लगा हुआ है तो आप थ्री सिक्सटी एक्सपीरियंस कर सकते हैं। ऑफलाइन ऑनलाइन कोचिंग ट्रेनिंग है, ठीक है। तो बस सोचा ये वीडियो आपके लिए बना दूँ और soundproofing आपको रूम दिखा दूँ। चलिए थैंक यू। ये ब्रॉडकास्टिंग का है, अभी सब काम चल रहा है, नया स्टूडियो और बन रहा है ग्रीन क्रोमा का, जिससे कि आप अच्छे से उसको कर सकते हैं, ठीक है। चलिए ब्लॉग को बंद करता हूँ। ये ब्लॉग है, जो समझ में आया वो बता दिया। तो ये शीट आप ऑर्डर कर सकते हैं, मैं आपको नंबर दे दूंगा, डायरेक्ट सप्लायर से ले लीजिए। और ये गम, इसको ख़रीद के, ये कहाँ मिलता है गम?
ये किसी भी हार्डवेयर पे मिल जाएगा।
हार्डवेयर के शॉप पे मिल जाता है, किसी और कोई भी लगा देगा इसको ना, ठीक है। Thank you.